Hi, welcome to V R Learners. मैं रचना। हम आपके लिए ऑनलाइन ट्यूशन शुरू करें जिसमें क्लास टेन मैथ्स के सारे चैप्टर्स रेगुलर अपलोड करेंगे। रेगुलर अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल बटन दबाएं। मोरओवर हर वीडियो के एंड में आपके लिए कुछ क्वेश्चंस होंगे जिनका कमेंट में रिप्लाई जरूर करें। उनके आंसर्स आपको नेक्स्ट वीडियो के स्टार्टिंग में मिल जाएंगे। तो आइए देखते हैं लास्ट वीडियो में पूछे गए क्वेश्चंस के आंसर्स।
आइए क्वेश्चन हम देखते हैं। यह है by using Euclid's division algorithm we have to find the H C F of four four one, five hundred sixty seven and six hundred ninety three. देखिए आज अभी तक हमने जो एच सी एफ निकाला है by using Euclid's division algorithm, वो दो नंबर्स के एच सी एफ निकाले। यहाँ देखिए तीन नंबर्स दिए हुए हैं। तो जैसे कि हमने एच सी एफ दो नंबर्स का निकाला है, उसी तरह से दो या टू दो से ज़्यादा नंबर के भी हम एच सी एफ निकाल सकते हैं। चलिए हम उसको सीखते हैं यहाँ। तो जैसे कि यहाँ तीन नंबर्स दिए गए हैं तो हम इसको दो स्टेज में सॉल्व करेंगे। तो हमारा जो पहला स्टेज होगा, पहला पार्ट इस क्वेश्चन का जो है वो है फर्स्ट पार्ट में हम निकालेंगे एच सी एफ ऑफ, हम पहले किसी भी दो नंबर के जैसे हमने एच सी एफ निकालना सीखा है वैसे ही हम पहले दो नंबर्स का एच सी एफ निकालेंगे पहले। तो चलिए हम कोई भी दो नंबर ले सकते हैं। मैं फोर हंड्रेड फोर्टी वन और फाइव हंड्रेड सिक्सटी सेवन लेती हूँ। तो मैं एच सी एफ निकालूंगी पहले पार्ट में, H C F of four hundred forty one and five hundred sixty seven, इन दोनों का मैं एच सी एफ निकालूंगी। एल्गोरिदम कहता है कि given two positive integers a is greater than b, greater number यहाँ मेरा फाइव हंड्रेड सिक्सटी सेवन है, सो उसको मैं a लेती हूँ। So by using Euclid's division lemma मैं इसे ऐसे लिख सकती हूँ कि फाइव सिक्सटी सेवन और यहाँ मेरा b हो गया फोर हंड्रेड फोर्टी वन। एल्गोरिदम का जो स्टेप है वो कहता है कि मुझे अब इसमें से Q और R निकालना है। तो चलिए थोड़ा रफ वर्क करते हैं और इसका Q और R निकालते हैं। So this is five hundred sixty seven divided by four hundred forty one. One time मैं करती हूँ, so this is four four one. यहाँ मेरा रिमाइंडर बच जाता है वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। इसको मैं कंप्लीट करती हूँ तो यहाँ मेरा क्वोशेंट है वन और मेरा रिमाइंडर है हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। मेरी रिक्वायरमेंट है कि मेरा रिमाइंडर ज़ीरो होना पड़ेगा तभी मेरा एच सी एफ निकलेगा। सिंस यहाँ आर ज़ीरो नहीं है तो मुझे ये स्टेप रिपीट करना पड़ेगा। तो ये मेरा हो गया डिविडेंड और ये इस टाइम हो जाएगा मेरा डिविजर। सो मैं यूक्लिड डिवीजन लेमा अप्लाई करूँगी four hundred forty one और हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स पे। तो इसको मैं डिवाइड करती हूँ, यहाँ मेरा डिविडेंड है फोर हंड्रेड फोर्टी वन, तो ये थ्री टाइम्स में करती हूँ, this is eighteen and thirty six and this will be thirty seven. इसको सब्ट्रैक्ट करती हूँ and I will get sixty three. Statement को मैं कंप्लीट करती हूँ तो यहाँ मेरा क्वोशेंट है थ्री और मेरा रिमाइंडर है सिक्सटी थ्री। मेरा रिक्वायर्ड रिमाइंडर नहीं मिला, that is मेरा रिमाइंडर यहाँ ज़ीरो नहीं है, तो मुझे स्टेप रिपीट करना पड़ेगा। तो अब ये तो हो जाएगा मेरा नया डिविडेंड और ये मेरा नया डिविजर हो गया। चलिए अब इसको लिखते हैं, this is hundred and twenty six और ये है मेरा सिक्सटी थ्री। अब इस पे मुझे Euclid's division लेमा अप्लाई करना है, तो इसको मैं रफ कैलकुलेशन करती हूँ। हंड्रेड एंड ट्वेंटी सिक्स यदि मैं टू टाइम्स करती हूँ तो I get hundred and twenty six, मेरा रिमाइंडर हो गया ज़ीरो। सिंस मेरा रिमाइंडर ज़ीरो हो गया तो मेरा एच सी एफ हो गया three three is my H C F. चलिए इसको कंप्लीट करती हूँ। तो ये हो गया, यहाँ मेरा क्वोशेंट है टू और मेरा रिमाइंडर है ज़ीरो। सिंस मेरा रिक्वायर्ड रिमाइंडर मुझे मिल गया, एल्गोरिदम कहता है जब रिमाइंडर ज़ीरो हो जाता है ऐसे केस में जो लास्ट डिविजर होगा वो होगा एच सी एफ। किन दो नंबर्स पे जिस पे हमने स्टार्ट किया था, हमने स्टार्ट किया है, हम किन दो नंबर का एच सी एफ निकाल रहे हैं, हम निकाल रहे हैं फोर फोर्टी वन और फाइव सिक्सटी सेवन, इनका एच सी एफ है मेरा सिक्सटी थ्री। सॉल्यूशन का जो सेकंड पार्ट है वो है, देखिए मैं दो नंबर्स के एच सी एफ निकाल लिए, हमारा लास्ट नंबर बचा है six hundred and ninety three. Six hundred and ninety three और ये जो पहले दो का जो एच सी एफ निकला है that is sixty three, इन दोनों का मैं अब एच सी एफ निकालूंगी। सो सेकेंड पार्ट में मुझे I find the H C F of six hundred and ninety three and sixty three. अब इन दोनों में मुझे देखना है कि ए कौन सा है और बी कौन सा है, पॉजिटिव इंटीजर्स। सिंस रिक्वायरमेंट है कि ए बड़ा होना चाहिए तो सिक्स नाइन्टी थ्री मेरा बड़ा है, सो मैंने इसको बड़ा कंसिडर किया है। And now by using Euclid's division lemma मैं इसको ऐसे एक्सप्रेस कर सकती हूँ, सिक्स नाइन्टी थ्री ये मेरा ए है और ये मेरा बी है। अब मुझे क्यू और आर निकालना है, तो चलिए रफ वर्क करते हैं। सिक्स नाइन्टी थ्री और ये है सिक्सटी थ्री डिविजर, तो सिक्सटी थ्री इंटू इलेवन हमें पता है, this is this will be six ninety three, मेरा रिमाइंडर हो गया ज़ीरो।
इसको मैं कंप्लीट करती हूँ तो यहाँ मेरा क्वोशेंट है इलेवन और रिमाइंडर है ज़ीरो। मेरा रिक्वायर्ड रिमाइंडर मुझे मिल गया, that is remainder is zero. Since यहाँ रिमाइंडर ज़ीरो हो गया तो मेरा एच सी एफ हो जाएगा, ये जो डिविज़र है यहाँ तो एक ही स्टेप हुआ तो ये जो डिविज़र है ये मेरा एच सी एफ हो गया। तो मैं यहाँ लिखूँगी H C F of six ninety three और सिक्सटी थ्री का एच सी एफ मेरा होता है सिक्सटी थ्री। अब लास्ट लाइन है कि मेरे इन तीनों का hence H C F of, अब मैं क्लब करती हूँ फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट को। मेरा फर्स्ट पार्ट है, मैंने दो फर्स्ट टू नंबर्स का एच सी एफ निकाला था और वो था उसमें से मुझे सिक्सटी थ्री मिला, और फिर मैंने इसका जो H C F first two का नंबर्स का जो एच सी एफ निकला उससे के साथ मैंने जो थर्ड नंबर का एच सी एफ निकाला तो मेरा फाइनल एच सी एफ हो गया। तो इसको मैं लिखूंगी H C F of four four one five and five six three and six nine three is equals to sixty three.
आइए अब देखते हैं आज के सवाल। आप जल्दी से कमेंट में इनके रिप्लाई करें। मोरओवर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल बटन दबाएं सो that आपको हमारे वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहें। सो आज के लिए यहीं तक। See you in the next class. Thank you.